नमस्कार, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Vehicle Tv पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप व्हीकल के एप्लीकेशन के डॉक्यूमेंट ऑनलाइन किस तरीके से अपलोड कर सकते हैं। चाहे आपकी Vehicle Transfer की एप्लीकेशन हो या vehicle NOC या vehicle HP terminate या व्हीकल डुप्लीकेट आरसी या व्हीकल एड्रेस चेंज या कोई अदर व्हीकल एप्लीकेशन हो, तो उसके डॉक्यूमेंट आप किस तरीके से अपलोड कर सकते हैं उसी के बारे में कंप्लीट जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो चलो दोस्तों, वीडियो आज की स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। जुड़ना चाहते हो ऐसी ही जानकारी पाने के लिए चैनल से तो सब्सक्राइब इसको कर दीजिएगा। जैसे ही आप इसको सब्सक्राइब करेंगे, राइट साइड में घंटी के निशान आ जाएगा, उसको भी दबा दीजिएगा और ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। फायदा इसका ये होगा कि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करेंगे उसकी जानकारी मिलेगी आपको सबसे पहले। तो चलो वीडियो आज की स्टार्ट करते हैं। किसी भी सर्च इंजन में सर्च कर दीजिए परिवहन। अब जो सबसे ऊपर रिजल्ट आ रहा है होम परिवहन सेवा मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट, इस पे क्लिक कीजिए। उसके बाद ऑनलाइन सर्विसेज पे क्लिक करके व्हीकल रिलेटेड सर्विसेज पे क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट कर लीजिए, किस स्टेट का आपका व्हीकल है। उसके बाद यहाँ पे आरटीओ सेलेक्ट कर लीजिएगा, किस आरटीओ में आपको व्हीकल रजिस्टर्ड है। अगर आपको आरटीओ नहीं पता तो सिंपली व्हीकल रजिस्ट्रेशन नंबर पे क्लिक करके गाड़ी नंबर, व्हीकल रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे डाल के प्रोसीड पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद इस तरीके से आ जाएगा। अब सिंपली आपको क्या करना है, दो तरीके हैं डॉक्यूमेंट व्हीकल के एप्लीकेशन के डॉक्यूमेंट अपलोड के। एक तरीका तो ये है कि यहाँ पे जो है add pending slash modify uploaded documents, इस पे क्लिक करके अपलोड पेंडिंग डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक करके आप कर सकते हो। दूसरा तरीका ये है कि रिप्रिंट रिसिप्ट स्लैश फॉर्म, इस पे क्लिक करोगे, उसके बाद रीप्रिंट रिसिप्ट पे क्लिक करोगे, उसके बाद यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर वाइज पे क्लिक कर लेते हैं हम। उसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट ट्रांजैक्शन पे क्लिक करके एप्लीकेशन पे क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पे ऑनलाइन सर्विस पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर डाल दीजिए, यहाँ पे चेसिस नंबर के लास्ट की पाँच डिजिट डाल दीजिएगा। ये कैप्चा वर्ड यहाँ पे डाल के शो डिटेल्स पे क्लिक कीजिएगा। तो इस तरीके से ओपन होकर आ जाएगा। अब यहाँ पे जो प्रिंट रिसिप्ट है इस पे आप क्लिक कीजिएगा, उसके बाद इस तरीके से ओपन होके आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, अपलोड डॉक्यूमेंट, तो अपलोड डॉक्यूमेंट पे आप क्लिक करेंगे, उसके बाद इस तरीके से ओपन होके आ जाएगा। तो यहाँ पे आ, आप इस पे चूज पे क्लिक करके आ, फाइल सेलेक्ट कर लीजिए जिसको आप अपलोड करना चाहते हैं। पे आपको ध्यान रखना है जो भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर रहे हो वो जेपीजी या जेपीईजी या पीडीएफ फॉर्मेट में होना चाहिए और साइज उसका 200 केबी या 200 केबी से कम होना चाहिए। उसके बाद ये इस तरीके से आ जाता है। तो ये जो बॉक्स है इस पे क्लिक करके ओके पे क्लिक करेंगे।
जैसे आप सेलेक्ट कर लोगे ना डॉक्यूमेंट तो अपलोड पे जैसे ही क्लिक करोगे तरीके से आएगा, ये बॉक्स पे क्लिक करके ओके पे क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद इस तरीके से आपको दिखा देगा फ़ाइल इज़ अपलोडेड सक्सेसफुली. और जैसे अपलोड हो जाए तो उसके बाद इस पर क्लिक करके यहाँ पे व्यू डॉक्यूमेंट का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करके आप देख सकते हो कि आपने सही डॉक्यूमेंट अपलोड किया है या बाय मिस्टेक आपसे गलत डॉक्यूमेंट अपलोड हो गया है। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आपको दिख रहा है प्रोसीड फर्दर, इस पे क्लिक कर देना, इस तरीके से आ जाएगा। अब प्रिंट रिसिप्ट पे क्लिक करके पेमेंट रिसिप्ट आप अपनी निकाल सकते हो और फाइनल सबमिट आप करना चाहते हो तो सिंपली फाइनल सबमिट पे क्लिक कर दीजिएगा। और इस तरीके से आ जाएगा application submitted successfully, please take appointment now and visit RTO on schedule date. तो इस तरीके से आप पूरे प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते हैं। ठीक है जी, एक तरीका तो ये है डॉक्यूमेंट अपलोड करने का। दूसरा ये है कि इस पे क्लिक करके add slash add pending slash modify upload document click करके अपलोड पेंडिंग डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद रजिस्ट्रेशन नंबर, चेसिस नंबर के लास्ट के पाँच डिजिट, एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे डालिएगा। एप्लीकेशन नंबर यहाँ से आपको दिख जाएगा। नो योर एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करोगे, रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के प्रोसीड करोगे तो एप्लीकेशन नंबर आपको इजीली दिख जाएगा। ठीक है, ये डिटेल डाल के वेरीफाई पे क्लिक करोगे, मोबाइल नंबर आपको दिख जाएगा। जनरेट ओटीपी पे क्लिक करोगे तो आपके मोबाइल पे ओटीपी चला जाएगा। ओटीपी डाल के सबमिट पे क्लिक करोगे तो एप्लीकेशन अपनी सेलेक्ट करके प्रोसीड आप करोगे तो उसके बाद इजीली डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर सकते हैं। तो ये कंप्लीट प्रोसेस है जी। तो उम्मीद है वीडियो आज का आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आज का आपको पसंद आई है तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। सोशल साइट पर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हो तो अबाउट पे क्लिक करके इस पेज पे नीचे की तरफ आ जाइएगा। सोशल साइट के लिंक आपको यहाँ पे दिख जाएँगे। अगर आप जुड़ना चाहते हो इन पे तो जुड़ सकते हैं। और बाकी व्हीकल रिलेटेड और भी इंफॉर्मेशन आप देखना चाहते हो तो सिंपली यहाँ पे डाल दीजिएगा vehicle, Vehicle transfer, vehicle HP terminate, vehicle duplicate RC, vehicle RC particular और भी व्हीकल रिलेटेड काफ़ी वीडियो हमने अपलोड कर रखी है। अगर आप इनको देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। प्लेलिस्ट की बात करें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट कैटेगरी से रिलेटेड वीडियो हमने अपलोड कर रखी है। यहाँ पे इस चैनल पे जो हम अपलोड करते हैं ओनली व्हीकल और लाइसेंस रिलेटेड ही वीडियो अपलोड करते हैं। अगर आप इनको देखना चाहते हो तो देख सकते हैं। और ऐसी ही वीडियो पाने के लिए जुड़ना चाहते हो इस चैनल से तो सब्सक्राइब इसको कर दीजिएगा। जैसे ही आप इसको सब्सक्राइब करेंगे राइट साइड में घंटे का निशान आ जाएगा, उसको भी दबा दीजिएगा और ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। फायदा इसका ये होगा कि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करेंगे उसकी जानकारी मिलेगी आपको सबसे पहले। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।